हेलो फ्रेंड्स, मैं pankajchaurasiya और आप देख रहे हैं pktechvideo. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम सब जानेंगे कि कैसे आप अपने सिस्टम या laptop में एक ब्लॉक वेबसाइट को या ब्लॉक Content को एक्सेस कर पाएंगे। जैसे होता क्या है कि बहुत सारे Content रहते हैं ऐसे जो हमारे रीजन या हमारे कंट्री या ऑफिस या स्कूल में बैन होते हैं, जो ब्लॉक रहते हैं पहले से, जिसको आप एक्सेस नहीं कर पाते हैं। तो उस उन सारी वेबसाइट को एक्सेस करने के लिए आपको क्या करना होगा, तो इस वीडियो को पूरा देखिए, मैं बत-, बताऊंगा कि कैसे आप अपने सिस्टम में ब्लॉक वेबसाइट को एक्सेस कर पाएंगे। तो चलिए मैं एक एग्जांपल देके बताता हूं आपको। आपने टिकटॉक का नाम सुना होगा, जो कि अभी बैन कर दिया गया है इंडिया में। ये अभी वेबसाइट आप ओपन करेंगे या इंडिया में कहीं भी आप मोबाइल के थ्रू या किसी सिस्टम में आप उसको एक्सेस करना चाहेंगे तो वो एक्सेस नहीं होगा, क्योंकि वो बैन हो चुका है। मैं आपको एक्सेस करके एक बार दिखा देता हूँ कि ये एक्सेस नहीं हो पाएगा। टिकटॉक यहाँ पर क्लिक किया और टिकटॉक का ये लॉगिन पेज है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि ये अभी घूम रहा है, सर्च हो रहा है, क्योंकि ये अभी इंडिया में ब्लॉक है। आपके सामने एक ऐसा पेज ओपन हुआ क्योंकि ये अभी ब्लॉक कर दिया गया है। ऐसे बहुत सारे वेबसाइट है जो आप एक्सेस करना चाहते होंगे, लेकिन आपके स्कूल या कॉलेज या आपके रीजन में कहीं ब्लॉक कर दिया गया हो, तो उस वेबसाइट को कैसे एक्सेस कर पाएंगे आप, तो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं, आप देखते रहिए। तो दोस्तों, वेबसाइट को ओपन करने के लिए आपको tor browser को ओपन करना होगा। यहाँ पे मैं डाउनलोड करके रखा हूँ पहले से tor browser। इसको ओपन करेंगे तो ऐसा आपके सामने एक इंटरफेस ओपन होगा, जहाँ पे ये tor browser अपने टोर नेटवर्क से कनेक्ट करने के लिए बोल रहा है। आप यहाँ पे ऑलवेज क्लिक कर देंगे तो अपने आप जब भी खोलेंगे तो ये अपने आप कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे कनेक्ट कर लीजिए। कनेक्ट करने के बाद एक ऐसा पेज ओपन होगा। कनेक्ट हो चुका है अपने टोर नेटवर्क से। टोर नेटवर्क का बाय डिफ़ॉल्ट जो सर्च इंजन होता है डक डक गो करके आता है, तो यहाँ पे search with duck duck go करके आ रहा है। ये उनका सर्च इंजन है जो डिफ़ॉल्ट रहता है। आप इसमें गूगल भी ओपन कर सकते हैं, गूगल भी यूज कर सकते हैं। तो मैं बताया था कि आप सिंपली ब्राउज़र पे गए थे, यहाँ पे टिकटॉक ओपन किए थे तो टिकटॉक ओपन नहीं हुआ। अभी tor browser से ओपन करके देखते हैं कि ये ओपन होता है कि नहीं। इस यूआरएल को कॉपी करेंगे और वहाँ पे tor browser में एंटर करेंगे। इसको कॉपी करते हैं। कॉपी करने के बाद इसको मिनिमाइज करके और यहाँ पे आके पेस्ट कर देते हैं और एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कि यहाँ लॉगिन टिकटॉक करके ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप यूज़ कर पाएंगे। यूज़ अब आप जहाँ से भी हैं, इंडिया से है तो यहाँ पे अपना इंडिया का प्लस नाइन वन करके आप इस पर क्लिक करें और अपने फ़ोन नंबर और फ़ोन नंबर पे जो ओटीपी आएगा यहाँ से एंटर करके लॉगिन कर सकते हैं। तो इस तरह दोस्तों आप जो भी Blocked Website हैं या ब्लॉक Content हैं उसको आप tor browser से बिना VPN के थ्रू आप यूज़ कर पाएंगे। तो चलिए मैं इसको बता देता हूँ कि कैसे और कहाँ से डाउनलोड करें tor browser को। तो आप गूगल क्रोम या कोई भी आपके पास जो भी ब्राउज़र हो आपके सिस्टम में, वहाँ पे ब्राउज़र ओपन करके यहाँ पे लिखेंगे डाउनलोड tor browser. यहाँ पे क्लिक करने के बाद फर्स्ट जो लिंक आएगा डाउनलोड tor browser, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप आपके जो भी सिस्टम हो, विंडोज़ है या मैक हो या लिनक्स हो या एंड्रॉयड हो, कोई भी हो, यहाँ पे आप विंडो का यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे विंडो पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि tor browser डाउनलोड होना चालू हो गया है। कंट्रोल जे करेंगे तो डाउनलोड का ये बताएगा कि कितने एमबी का है और कितना सेकंड लगेगा डाउनलोड होने में। तो इसको मैं पहले से डाउनलोड करके रखा हूँ तो मैं इसे कैंसिल करता हूँ। कैंसिल कर दिया, ये मेरा पहले से डाउनलोड करके रखा है। तो इस पर जाएंगे, आप शो फोल्डर पर करेंगे। शो फोल्डर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये जो ब्राउज़र डाउनलोड हुआ होगा वो यहाँ पे शो होने लगेगा। इस पर डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक होने के बाद यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट करने के बाद ओके करेंगे। ओके करने के बाद आपको ये एक्सट्रैक्ट करने के लिए बोल रहा है कि आप इस ब्राउज़र को बिना इंस्टॉल किए चला सकते हैं। ये अभी एक्सट्रैक्ट होने का बोल रहा है। तो एक्सट्रैक्ट आपको कहाँ करना है ये ब्राउज़ कर लें। जहाँ एक्सट्रैक्ट करवाना चाहते हैं उस लोकेशन पे जाके आप एक्सट्रैक्ट करवा सकते हैं। तो मैं इसमें डॉक्यूमेंट्स में जाता हूँ। डॉक्यूमेंट्स में जाने के बाद यहाँ पे ओके करता हूँ। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि C drive user and administrator documents के अंदर tor browser नाम से एक फोल्डर होगा, उस पर उसमें ये एक्सट्रैक्ट होगा। तो इस पर इंस्टॉल करते हैं। इंस्टॉल नहीं हो रहा है ये, एक्चुअली में ये एक्सट्रैक्ट हो रहा है। इसको मैं कैंसिल करता हूँ, इसको अनचेक करेंगे और फिनिश कर देता हूँ। फिनिश करने के बाद आप जाएंगे वहाँ पे जहाँ पे आप एक्सट्रैक्ट करने के लिए बताए थे, इस पे जाएंगे। डॉक्यूमेंट्स में मैंने दिया था। डॉक्यूमेंट्स में आप देखेंगे कि tor browser करके एक फोल्डर होगा, इसको ओपन करेंगे और यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है स्टार्ट tor browser, इस पर डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करते ही ये tor browser open हो जाएगा। ओपन होने के बाद आपको आगे की प्रोसेस मैं बता दिया हूँ, दिखा भी दिया हूँ। तो आप आगे की प्रोसेस और जो अनएक्सेसिबल वेबसाइट या Content है वो आप एक्सेस कर पाएंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी, अगर अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you guys.